इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप समझ पाएंगे कि उत्तर प्रदेश में राजनीति के लिए शिक्षक भर्ती है या फिर शिक्षक भर्ती के लिए राजनीति है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसा कि एक डेडिकेटेड वीडियो के माध्यम से मैंने आप सभी को सूचित किया था कि उत्तर प्रदेश में टीजीटी पीजीटी 2022 में जो वैकेंसी आई थी उस बात को सात महीने से ज़्यादा बीत चुके हैं, लेकिन आयोग ना होने की वजह से परीक्षा नहीं हो पा रही है। उत्तर प्रदेश से सटे बिहार राज्य में नई शिक्षक भर्ती को लेकर के हलचल है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, सातवें चरण की भर्ती प्रक्रिया शुरू होने वाली है। उसको लेकर के एक आर्टिकल प्रकाशित की गई है पटना से, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया जल्द शुरू नहीं हुई तो भाजपा करेगी आंदोलन। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, पहले भाजपा के गठबंधन से बिहार में राज्य सरकार थी, जो गठबंधन तोड़ते हुए भाजपा अब बाहर हो गई है बिहार से। इस वजह से नई शिक्षक भर्ती के लिए आंदोलन करने पर विचार किया जा रहा है भाजपा के द्वारा। और जैसा कि आपको ज्ञात होगा, उत्तर प्रदेश में भी इसी पार्टी की सरकार है। दूसरी आर्टिकल देख पा रहे होंगे जो दूसरे न्यूज़पेपर में है, शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया पंद्रह तक शुरू नहीं हुई तो भाजपा करेगी आंदोलन। अब एक ही पार्टी दो राज्य में किस प्रकार से अलग अलग राजनीति खेल रही है आप समझ पा रहे होंगे। जहां उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हुए, जो टीजीटी पीजीटी की भर्ती प्रक्रिया है, सात महीने से ज़्यादा का वक्त बीत चुका है, आयोग ना होने की वजह से परीक्षा नहीं हो पा रही है और कब होगी ये भी भविष्य के गर्त में। ये तो बात छोड़िए, जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती जिसको लगभग दो साल के आसपास हो गया है, उसकी चयन प्रक्रिया कहां पर अटकी हुई है किसी को कोई पता ही नहीं है। नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती के लिए लाख से ज़्यादा पद खाली हैं, लेकिन राज्य सरकार का दावा है कि शिक्षकों का अनुपात बिल्कुल बराबर है क्योंकि शिक्षा मित्र और अनुदेशकों को काउंट किया जा रहा है। तो जहां उत्तर प्रदेश में अभ्यर्थी नई शिक्षक भर्ती को लेकर के दावे कर रहे हैं कि लाखों पद खाली हैं, वहीं उत्तर प्रदेश में शिक्षकों की पहले जो विज्ञापित पद हैं उस पर भी परीक्षा नहीं हो पा रही है और दूसरे राज्य में यही पार्टी आंदोलन करने पर विचार कर रही है। ये राजनीति नहीं तो और क्या है। लोकतंत्र में विपक्ष जनता की आवाज़ होता है और इस समय विपक्ष कहीं ना कहीं दबा हुआ है, चाहे किसी भी वजह से हो। आप लोग विधानसभा 2022 का चुनाव देखेंगे तो उसी समय केवल विपक्ष सामने आया था, उसके बाद से और उसके पहले, चुनाव से पहले और चुनाव के बाद बिल्कुल निष्क्रिय बैठा हुआ है। इसी वजह से जनता की मांग ठीक से नहीं उठ पा रही है। आप लोग देख रहे होंगे कि जब उत्तर प्रदेश समेत पूरे देश भर में लोकसभा चुनाव 2014 होने वाला था, उस समय किस प्रकार से महंगाई को लेकर के जो अभी वर्तमान में सत्ता पार्टी है वो एक तरीके से सड़कों पर उतरी थी, वो उस समय विपक्ष में थी। अब महंगाई उससे दोगुना तिगुना ज़्यादा हो चुका है, लेकिन विपक्ष पार्टी कहीं भी जमीनी स्तर पर नहीं दिखाई देती है। तो ये विपक्ष की कमजोरी है कि जनता की आवाज़ नहीं बन पा रही है। आपका क्या कुछ कहना है कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।